पूजा से धनप्राप्ति होती है, क्योंकि सब बड़ी समस्या लोगों के साथ जीवका अपार्जन के लिए धन की जरुद परनती है. Vermont कोबिरिश्वर महाधेव कहलाथे, कुबरभंडारी कहलाथे, कोबरभंडारी का मतलब है, कि जो नारायन को भी लच्छमी दी है, लच्छमी नारायन की नहीं की, माता लच्छमी की जो मा थी ख्याती देवी, वो ख्याती देवी लच्छमी जी की जो मा थी, वो शंकर की अराधना में ही देती, कि विदिन उन्हें शिव जी से कहा मेरी बेटी है लच्छमी, आप मेरा पानिवेदा ने इस पाथ स्विकार कर लेए शिव जी करते हैं में लच्षमी को स्विकार नहीं कर सकता कि शंकर जी नरायन के मन की बात को जान देए नरायन ने तुरंत उसी समय पर जैसे ही ख्याती देवी ने कहा कि आप मेरी बेटी लच्षमी से विवाह करो तब भगवान संकर ने नरायन से कहा कि ख्याती मेरे पास में आई जी उसकी बेटी लच्षमी को जिना चाहती है में लच्षमी को इस नहीं करते हैं आप लच्षमी जी भगवान नरायन को तब कर पाने के लिए शंकर जी क्या राधना करती है शंकर जी क्या राधना करते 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 मा लट जोड़ कर बेड़ ानश्यव जी प्रगत हो गया चाहती है लट लट नियुक्त आपको नाराण मिलेंगे क्याती देवी को स्वेयं भगवान संकर ने कहा कि आपकी बेटी का भिवाफ नाराण से करिये सवयं कज्वा कर नरयन के सांट। जब मूंका मिल जाए। भक्त शंकरता यहां है। मैं तो किसी को कुछ नहीं जोणका और मैंने आपको नरयन कीज़ा है। तो लचमी आप उसके घर में नारायन के साथ स्वयम प्रविश कर लोग करते हैं लचमी जी का दिन शुक्रवार का दिन होता है। शुमापुरान करती है लचमी जी का दिन सोंबार का होता है। सोंबार के दिन जो मनुष्य संकर जी के मंदर में प्रविश्ट करता है उसके पीछे-पीछे लच्छी में उसके घर पर जाती है, उसके विद्वार तक पहुश्टी है, परदोष के दिन जो शिवालाय में जाता है उसके पीछे-पीछे लच्छी में उसके दरवाजे तक प पती बन जाएगा उसको भी कोई काम की नहीं रहेगी वह भी को गरा अभी पती का आनन प्राप्त प्राइगा